बीबी रजनी दा इताहास असली है या फिर ए सिर्फ साड़े पिछोकरना जोड़ देती गई एक दंत कथा मातर है आखर केड़े इताहासिक सरोत विच एस कटनादा जिकर मिलदा है एस विशे ते आ रही नवी फिलम दियां चल कियां ते पुराणी फिलम देखन तो बाद कुछ एहोजी अंगलना साफ साफ नजर आरियां हन जो असली ताहासनल मेल नहीं खन दियां सो ए सब कुछ जानांगे आज दे इस विडियो विच तर चलो फिर सिक ताहसनल जोड़े एस तरह दे शानदर विडियो विडियो वेखन लई सक्सेस दाराज चैनल सिस्क्राइब कर दे होए अग्यवद ये सिक कौम दे बड़े ही महान कवी होई हन पाई संतोक सिंग जी लगपग महाराजा रंजी सिंग दे समकाली उगधा पाई संतोक सिंग जी ने कई महान गरंथ लिखे हन पर उन्ना दी सब्तो वड़ी सेवा ए है के पाई संतोक सिंग जी ने टाई लख काव शलोक लिखके प्रतम पाच्छा शिरिगुर नानक देव जी तो लेके शिरिगुर गोबिन सिंग जी बाबा बंदा सिंग बादर तक ऋम पूरणे तहस दो गरंतां विछ लडिवार संजोग दिता नि हन्र गरंथा नाम हन शिरीगूरू नानक प्रकाश टे शिरी गूरप्रताप सूरज गरंथ ते आजडे दूसरे ग्रंथ दा नामे लिया शिरी गुर परताप सूरद ग्रंथ ए बिबी रजनी दा परसंग सनु ऐसे ग्रंथ विच्छी मिलदा है ए गल है लगपग 1577 दे लागे तागे दी पंजड रियामा दीये स्तर्ति ते पत्टी नादी एक निकीजी रियासत होया करदी सी ते उन्ना समयच पत्टी दा चोदरी हूनदा सी दुनी चंद नादा एक हंकारी बनदा ए रियासत ओस समय मुगलांदे अधीनों दी सी ते दुनी चंद दिली दे मुगल दरबार ली लगान वसूलन दा कम करदा सी सो पटी रियासत विच ओदा पूरा दबदबा सी एशो राम ते ता नदोलदी कोई कमी नी सी पर जे कमी दी गल करिये दा दुनी चंद दियां पंजतियां सन पर ओदा कोई पुत्तर नहीं सी कुझ स्रोता विच साथतियां दा जिकरवी ओंदा है पर पाईसंतोग संग्जी पंजतियां बारे ही लख दे हन पुत्तर दी दातली दुनी चंद ने बड़े तरले मारे पर उस पालन हार नू कुझ होरी मंजूर सी चारती आतो बाद जदो ओदेकर 25 संतां जनम लेन वाली सी ता ओस समय दुनी चंद ने बड़े मंदरा मसीदांच जाके मथे रगडे हवन कराये ते बड़े वड़े वड़े दान पोन की थे पर चारती आतो बाद एस वार भी ओदेकरेक ती ने ही जनम लेया इस बच्ची दा नाम रख्या गया रजनी होन दुनी चंद दा रबतो विश्वास ओठ चुक्या सी उन्हे अपने इलाके दे सारे मंदर में सीधां बंद कराते ते जे कोई रबता ना जबता ता उन्हों शरे आम चो राहेच खडा करके सक्त तो सक्त सजा दिती जांदी एतों तक के ओ अपने आपनू रबतों वी उत्ते समझन लग प्या सी समा लंगिया ते बीबी रजनी ने सुर्त संबाली पर कुद्रती तोरते ही ओस बाविच अपने पिता तो बिल्कुल उल्ट पर मात्मा विच अपार शर्दा रख दी सी बीबी रजनी अकसर इकले बैठके रब्दा ना जब दी रेंदी पर ए गल्ला दुनी चंदनू बिल्कुल वी पसंद नहीं सन ओ अकसर इस गल्ते बीबी रजनी ते गुसा करदा एक दन की होया के दुनी चंदने अपनिया पंजेतियानू कोल बला के पुछया ए गैने गटे महेंगे महेंगे कपड़े ते वन सवनना खान पान ए सब्त वननू कौन दे रहा है तुसी कीदा दिता खांदियां हो ताम वड़ियां चारे पैना ने इको सुर्विच केहा के पिताजी तुसी ही साड़े पालन हार हो असी तु आड़ा दिता ही खांदियां हाँ ए सुनके दुनी चंद बड़ा खुश होया पर उनने वेक्या के बीबी रजनी एक पासे बिल्कुल चुप चाप खलोते सन ए वेक्ये दुनी चंद ने बीबी रजनी तो एक वर फेर एही सवाल कीता के रजनी तु जवाब नहीं दिता दस तु कीड़ा दिता खांदी है बीबी रजनी ने जवाब दिता के पिता जी मैंनू लगदा है के पैना बड़े वड़े पुले के विछन असी सारे ओस रब दा ओस पालन हार दा दिता ही खांदे है ओ दा पत्रज बेटे कीड़े नूँ भी पुखानी रहन दिन दा तुसी ता बस एक जरिया मातर हूँ मैं ता ओस रब दा दिता खांदी है रजनी दा ए जवाब सुनके दुनी चंद गुसेना लाल हो गया के इंदा ये तेनू बड़ा बड़ा वैम है के सारे एशो राम तेनू रब दे रहा है वेखूंगा जदो मैं अपना हाथ तेरे सर्तो चोक लेया ते तु दाने दाने नू मुथाज हो गई पेर मैं तो नू पुखूंगा के तु कीड़ा दिता खांदी है एस तो बाद दुनी चंद ने ओ घिता जो कोई सुपने विच्वी सोच नी सी सकदा दुनी चंद ने रजनी दे हान दा एक मुंडा लब्या एक ताउ दा सारा पिंडा कोड़ दा मारया सी ते दुज्जाओ आत दर्जे दा गरीव सी ओस पिंगले दा नाम सी विक्रम दत ओपी इखमांग के अपना गुजारा करदा सी कोई वी ओधी कोड़ दी मारी बदसूरत शकल तक नी सी विखनी चोंदा एस लई लोग ओन्नो अपने पिंडा नगरांच वड़न तक नी सी दिन दे अपने पिता दे हुकम नू रबदा पाना मन्या ते अपने पती नू खारी च बठाके नगर तो दूर चली गई एथी एक गल में नोट किती के दोवा फिल्मा विच बीबी रजनी नू अपना पती एक रेडी च बठाके खिचदे होए वखाया गया है पर पाई संतोक सिंग जी एते रेडी नई खारी शब्द दी वर्तो कर दी हन ते खारी शब्द दा अर्थ पाई कान सिंग नाबा महान कोश विच लिख दी हन ओ टोकरा जीदिच रखके पार चुक्या जानदा है यानि कि बिबी रजनी जी अपने पती नू टोकरे च चोक के पिंडा नगरा विच फिर दे ते पीक मंग के गुजारा कर दे वड़े वड़े महला मुनारय च एशो रामनल रहन वाली ती जीने कडे पकीब गई रोटी वी आप थाली च पाके ने सी खा दी अज दर दर दिया ठोकरा खा रही सी पर एश में वी उन्ना दे मुखते इको गल सी के हे परमात्मा जी एश तरह मंग तंके खाना ही तवा डिमर जी है तमें एदे विच वी राजी हां ते नालियों हर पल अपने पिंगले पती दे स्वस्थ हों ली अरदास भी कर दी रहन दी ते एश तुरान बिबी रजनी ने अपने पती नाल कई तीर थांद यात्रा भी की थी ताँ जो ओदे पती दा रोग दूर हो सके क्योंकि बीबी रजनी दे पिंगले पती नू लोग पिंडाच वडन तक नहीं सी दिन दे सो बीबी जी ओन्नू पेंड दे बार बठाके आप मंगलली पेंड चे चले जन्दे ते जो भी रुखा सुखा मिलदा पहला अपने पती नू शिका के जे कुछ बच जन्दा ता आप शक दे एसे तरही पेंड पेंड कुम दे एक देनो पागा परी तरती चक रामदास पुरा पोंच जन्दी हन जिसनो आजकल आपा श्री अमर्चर साहिब दे नामनाल जान दे हां ओ समे इते एक पाणी दी छपड़ी हुन दी सी बिबी रजनी ने अपने पती नू ओते एक बेरी दी संगनी चावें बठा दिता ते आप तुंग पिंड जो के अजका लगबग शेहर दे वेची आ गया है ओते मंगन ली तरपए जेड़ी बेरी हेठा बिबी रजनी दा कोड़ी पती बैठा सी ओते कुछ कावी बैठे सन ओ वेखदा है के एक काव ओड़ के होंदा है ते शपड़ी दे पानी चुब्भी मारदा है ते जदों बार निकलदा है तो ओदा रंग काले तो एक दम चिट्टा एन हंसवरगा हो जनदा है एवेख के विक्रम दत हरान रह गया थोड़ी देर बाद एससे तरह ही एक होर कावी चपड़ी चुब्भी मार के काया बदल के बार निकलदा है एवेख के विक्रम दत दे मंच विचार आया के लगदा जिमें एक कोई सिदारन चपड़ी नहीं एससे जरूर किसे महापुर्षदी अलोकिक किरपा होई है डोबना जावे सो सहारे लिए उसने रोख दी एक शाखा पकड़ी ते रबदा ना ते ओंदे होए पाणी च उत्तर गया ते जदो पाणी उस दे स्रीर नू लगया ता ओस पालन हार दी किरपा नाल अजिहा बाकमाल को तक वाप्रया के ओदे सारे जखम मिट गये ओदा सारा सरीर पूरी तरह ठीक हो गया ए सब वेक के विक्रम दत पूरी तरह हरां सी पर मातमा दा शुकर करदा होया ओचपड़ी दे कंडे ते बैठके बेसबरी नाल रजनी दे ओंदी उडीक करन लगया पर जदो रजनी वापस आई ता अपने पती नू अथे ना वेक क ते पती दी था कोई अजान नौजवान वेक के डर गई ओपड़े पती नू पशाण नी सी सखी ओधे मन चाया के किते आस नौजवान ने मैं नू पौन लई मेरे पती नू मार्ता नहीं दिता रजनी दे पती विक्रम दत ने ओनू सारी गलबात विस्तार नाल दसी के केस तरहां ओदे अथा विश्वास दा सदका प्रमातमादी मेहर होई है पर विक्रम दत दे वार वार समझोंते वी रजनीनु विश्वास ना आया ते ओ जोर जोर नाल रोन लग पई ओधी अवाज सुनके लगे तागे दे खेताच कम कर रहे तेने चार किसान वी उत्थे कठे हो उलजन दा हलता ओही जानी जान महापुर्ख ही कर सक दी हन रजनी ते ओधा पतिये सारी गल सुनके किसाना दी दसी होई दिशावल तोर पए ते जदो पुंचे ता गुरु सहिब अपने आसंते विराजमान सन ते गुर्बानी विचार चल रही सी बीबी रजनी ने आरी गलबात कै सुनाई तद गुरु सहिब परमाये के तीये ए नोजवान बिल्कुल ठीक कह रहा है ए तिरा कारवाला ही है तेरी जो उस अकाल पुर्खविच अपार शर्दा सी तैनू इसे दाही फल मिलिया है फेर वी तेरी तसली लई विक्रमदत दा एक हथ जीदे नाल इने द्रक्ठ दा टाना फड़िया सी ओ हजे भी कोड नाल प्रबावत है विक्रमदत अपनी पतनी दिया अखल सामने ए हथ छपडी च डुबो के एदी शंका दूर कर देयो एस्तों बाद विक्रमदत ने भी ठीक ओमई कीता ए वेके रजनी नू पूरण विश्वाश हो ग दरसल हुन विक्रमदत ने अपना कार्चलों लई एक निका जाक किता शुरू कर लिया सी ते प्रमात्मा ने ऐसी खेड रचाई कुझ एक साला विच्छी ओदे कारोबार ने ऐसी तरक्की किती के एक वर फेर बीबी रजनी नौकरा चाक्रा ते हवे लिया वाली हो गई पुच्छन ते उसने दस्या के तिये जदों दी तू मेरे कर्चों गई हैं मेरे पुठे दिन शुरू हो गई काटे ते काटा पेंदा गया ते इनना काटियां करके हिया जमें मंग के खान ते मजबूर हो गया हां ओस अकालपुर्ख दे परमात्मा दे रंग न्यारे हन कौन कीदे पा गंदा खा रहा है ए ता बसो अकालपुर्ख सच्चा पिता परमात्मा ही जानता है जे तो अनो ये वीडियो पसंद आया ता गुरू सहेव ते अपार शर्दा रखन वाले पाई मखनशा लबाना दाई ता हास्वित्वा नू जरूर पसंद आऊगा जो एक सिख हों दे बावजूद जालम औरंग जेब दे मोगल राज विच्वी आज दे अमबानी ये डानी जिनी पावर रख दे सन ते खुद औरंग जेब ने उनना नू कतल तक करन दी छूट दिती होई सी विडियो नू लाइक करके सक्सेस दारा चैनल सस्क्राइब जरूर कर देओ ते कमेंट बक्स विच टाइप करके जरूर दसेओ के तुसी बिबी रजनी ते बनी ये नवी फिलम वेखन जाओंगे या नहीं ते हमेशन दी तरह कमेंट बक्स विच वाहिगुर्जी लेके अपनी हाजरी जरूर लवा देओ वाहिगुर्जी का खाल सा वाहिगुर्जी की फते